नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने रिवॉल्वर रूपी धनुष से जलाया रावण। विजयादशमी के मौके पर पारंपरिक रूप से देर शाम तक रावण दहन का सिलसिला जारी रहा। ऐतिहासिक मोराबादी मैदान के बाद मुख्यमंत्री Hemant सोरेन अरगोड़ा मुंडा पूजा मैदान पहुंचे। रावण दहन पूजा समिति के द्वारा आयोजित रावण दहन कार्यक्रम में शिरकत करते हुए मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने जहां राज्यवासियों को दशहरा की शुभकामनाएं दी, वहीं बुराई का प्रतीक रावण का दहन कर अच्छाई की जीत का संदेश दिया। इस मौके पर मुख्यमंत्री जैसे ही रावण दहन पूजा समिति द्वारा तैयार की गई रिवॉल्वर आकार के धनुष से रावण पर फायर करने की कोशिश की, वह मिस फायर हो गया। दो बार प्रयास के बाद भी 60 फीट रावण पर फायर नहीं हुआ तो अंत में पारंपरिक रूप से बारूद भरी रस्सी को जलाकर रावण को जलाने में सफल हुए। धू धू कर जल रहे इस रावण को देखकर यहां पहुंचे हजारों लोग रोमांचित थे। रावण के साथ मेघनाथ और कुंभकर्ण को लंका के साथ जलाया गया। सांसद संजय सेठ कुंभकर्ण को जलाते हुए सफल हुए। वहीं हटिया विधायक नवीन जायसवाल के नेतृत्व में मेघनाथ का दहन हुआ। Cm Hemant सोरेन ने बटन दबाकर मोरहाबादी में जलाया रावण। Jharkhand की राजधानी Ranchi में विजयदशमी के दिन मंगलवार को कम से कम सात जगह रावण दहन किया गया। सबसे बड़ा रावण ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में बना था। यहाँ सत्तर फीट के रावण का दहन मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने किया। शाम को करीब पौने सात बजे मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने बटन दबाया और रावण, उसके छोटे भाई कुंभकर्ण और बेटे मेघनाथ का पुतला धो धो कर जल उठा। मुख्यमंत्री ने बैंगनी रंग का कुर्ता और सफ़ेद पैजामा पहन रखा था। गले में उन्होंने लाल चुनरी भी डाल रखी थी। जब सीएम ने बटन दबाया, उनके बेटे बड़े गौर से उसे देख रहे थे। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के साथ मंच पर Ranchi के सांसद संजय सेठ और विधायक सीपी सिंह भी मौजूद थे। जमशेदपुर में विसर्जन जुलूस के दौरान बेकाबू ट्रक ने लोगों को रौंदा। Jharkhand के जमशेदपुर में मंगलवार की शाम को विसर्जन जुलूस के दौरान एक दिल दहला देने वाला हादसा हुआ है। बताया जाता है कि विसर्जन जुलूस के दौरान एक ट्रक का ब्रेक फेल हो गया, इससे वह बेकाबू होकर लोगों को रौंदता चला गया। हादसे में आधा दर्जन लोग दबकर जख्मी हुए हैं। इसमें से दो लोगों की मौत भी हो गई है। मृतकों का नाम वीरेंद्र कुमार और अभिमन्यु गोराई बताया जाता है। बता दें, वीरेंद्र कीताडीह दुर्गा पूजा समिति का सदस्य था। घटना बिष्टुपुर स्थित मेधनावाला घाट की है। प्राप्त जानकारी के मुताबिक जुगसलाई नया बाजार दुर्गा पूजा समिति के विसर्जन जुलूस के दौरान अचानक एक ट्रक का ब्रेक फेल हो गया।
मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम के तहत राज्यपाल ने अमृत कलश किया प्राप्त। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने मंगलवार को राजभवन में आयोजित मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम के तहत राज्य स्तरीय अमृत कलश यात्रा के तहत अमृत कलश प्राप्त किया। इसमें राज्य के विभिन्न ग्रामों की मिट्टी को संग्रहित किया गया। इस कार्यक्रम के लिए नामित नोडल एजेंसी नेहरू युवा केंद्र एवं केंद्रीय रिजर्व पुलिस को सक्रिय योगदान के लिए बधाई दी गई। उन्होंने सभी को विजयादशमी की शुभकामनाएँ देते हुए उनके सुख समृद्धि की कामना की। राज्यपाल ने कहा कि विजयदशमी के अवसर पर इस कार्यक्रम की प्रासंगिकता और भी बढ़ जाती है। यह पर्व हमें बुराई का दमन करते हुए उस पर विजय प्राप्त करने का संदेश देता है। सीआरपीएफ ने समर्पित होकर देश की सेवा की है और उनकी भावना देश की मिट्टी से जुड़ी हुई है। माँ दुर्गा की विदाई की तैयारी, एनडीआरएफ और स्थानीय गोताखोर तैनात। विसर्जन जुलूस को लेकर Ranchi के सभी प्रमुख नदी, तालाब और डैम के साथ साथ राज्य के दूसरे नदी तालाबों में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। शहर के सभी तालाबों में दंडाधिकारियों की प्रतिनियुक्ति की गई है। Ranchi नगर निगम क्षेत्र में चार स्थलों पर प्रतिमा का विसर्जन किया जाता है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बड़ा तालाब है। बता दें, बड़ा तालाब में इस बार सुरक्षा के बेहद उठान इंतजाम किए गए हैं। एनडीआरएफ की टीम को तैनात किया गया है। साथ ही स्थानीय गोताखोरों को भी काम पर लगाया गया है। बड़ा तालाब सहित सभी नदी और डैम में लाल निशान बनाकर उसे जाली से घेर दिया गया है। Ranchi में अपराधियों ने की गोलीबारी। Ranchi में अपराधियों के हौसले बुलंद हैं। पूजा को लेकर कड़ी सुरक्षा होने के बावजूद अपराधियों ने एक युवक को गोली मार दी है। घटना कोतवाली थाना क्षेत्र की है। बता दें, दुर्गा पूजा में कड़ी सुरक्षा के बीच भी राजधानी में अपराधियों के हौसला बुलंद है। ताज़ा मामला Ranchi के कोतवाली थाना क्षेत्र का है। यहाँ मंगलवार के तड़के अपराधियों ने दिनेश नाम के एक युवक को गोली मार दी है। गोली युवक के पेट में लगी है, उसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। गोलीबारी की वारदात कोतवाली थाना क्षेत्र के किशोरगंज चौक की है। यहाँ मंगलवार सुबह करीब पाँच बजे तीन की संख्या में पहुँचे अपराधियों ने पंकज नाम के युवक को गोली मार दी है। विजयदशमी पर Ranchi में बंगाल के लोगों ने खेला सिंदूर खेल। दुर्गा पूजा के आखिरी दिन विजयदशमी को पूजा पंडाल में सिंदूर खेला जाता है। महिलाएँ एक दूसरे के गालों पर सिंदूर लगाती है और माँ दुर्गा को विदाई देती है। बता दें, माँ दुर्गा को विदा करने से पहले महिलाएँ नाचती हैं, गाती हैं और सिंदूर खेलती हैं। हर उम्र की सुहागिन इस सिंदूर खेला में शामिल होती हैं। सिंदूर खेलने के लिए विशेष रूप से लाल पाड़ वाली सफ़ेद साड़ी महिलाएँ पहनती हैं। शक्ति स्वरूपा माँ दुर्गा को लाल रंग बेहद प्रिय है, इसलिए सिंदूर खेला का विशेष महत्व भी है। Ranchi में सिंदूर खेला के दौरान सुहागिनों की खुशियाँ देखते ही बन रही थी।
जमशेदपुर हादसे में घायल लोगों से मिले मंत्री बन्ना गुप्ता। पूर्वी सिंहभूम के जिला मुख्यालय जमशेदपुर के बिष्टुपुर थाना अंतर्गत बोधनवाला घाट पर विसर्जन के दौरान हुए हादसे में घायल लोगों से मिलने के लिए स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता टाटा मेन हॉस्पिटल पहुंचे। उपायुक्त मंजूनाथ भयंत्री और सीनियर एसपी किशोर कौशल भी घायलों से मिलने के लिए अस्पताल पहुंचे। डीसी ने घायलों को बेहद से बेहद चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। प्रतिमा विसर्जन के लिए मां दुर्गा की प्रतिमा लेकर पहुंचा एक ट्रक अनियंत्रित होकर पीछे की ओर ढलने पर लुढ़क गया, जिससे कम से कम पाँच लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। दो लोगों की मौत की सूचना आ रही है, लेकिन आधिकारिक रूप से अभी एक ही की मौत पुष्टि हुई है। मृतक की पहचान वीरेंद्र शर्मा के रूप में हुई है। सिंदूर खेला से लाल हुआ बंगीय दुर्गा बाड़ी प्रांगण। विजयदशमी के मौके पर पलामू के मेदिनीनगर में महिलाओं के सिंदूर खेला से लाल हुआ बंगीय दुर्गा बाड़ी का प्रांगण। पलामू की एसपी रिश्मा रेशमन अपने पति लातेहार के एसपी अंजनी अंजन के साथ दुर्गा बाड़ी पहुंचे तो सब चौंक गए। बता दें, यहाँ उन्होंने खुद से मां दुर्गा का वरण किया, महिलाओं के साथ सिंदूर भी खेली। बंगीय दुर्गा बाड़ी के विख्यात सिंदूर खेला को देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग आते हैं। महिलाओं ने कैसे सिंदूर खेला, कैसे किया गया मां का वरण, बता दें सबसे पहले बंगाली समुदाय की महिलाओं ने मां दुर्गा को मिठा खिलाकर उनका श्रृंगार किया। इस वर्ष के लिए मां को विदा किया और उनसे वचन लिया कि अगले वर्ष वह फिर आएंगी। मेदिनीनगर की बंगाली समाज की सभी घरों की सुहागिन महिलाओं ने इस वरण कार्यक्रम में बारी बारी से भाग लिया। जमशेदपुर हादसे में डेढ़ दर्जन लोग घायल, दो की मौत। दुर्गा पूजा के विसर्जन के दौरान जमशेदपुर में मंगलवार को बड़ा हादसा हो गया है। एक अनियंत्रित ट्रक ने डेढ़ दर्जन से अधिक लोगों को कुचल दिया। कई लोग ट्रक के नीचे फंस गए, लोग इधर उधर भागने लगे। जिस ट्रक ने लोगों को कुचला उसी ट्रक पर जुग सलाई नया बाजार की समिति प्रतिमा को विसर्जित करने के लिए लेकर आई थी। बता दें, दो घायलों की मौत हो चुकी है, तीन लोग गंभीर रूप से घायल हैं। इन्हें टाटा मेन हॉस्पिटल में आईसीयू में रखा गया है। वहीं बिष्टुपुर के पास स्थित बेली बोधनवाला घाट पर हुई इस घटना के बाद चीख पुकार मच गई है। सरायकेला में महिलाओं ने किया सिंदूर खेला। सरायकेला खरसावां के विभिन्न पूजा पंडालों में विजयादशमी पर सुहागिन महिलाओं ने सिंदूर खेला किया। मंगलवार को सरायकेला के तीनों दुर्गा पूजा पंडालों के अलावे सरायकेला खरसावां के दुर्गा पंडाल, राज खरसावां के ठाकुरबाड़ी, रेलवे कॉलोनी, आनंद ज्ञान मंदिर पूजा पंडाल, तलसाही स्थित सेवा संघ समिति व बेहरा शाही स्थित सार्वजनिक दुर्गा पूजा पंडाल के सामने सिंदूर खेला का आयोजन किया गया। सबसे पहले महिलाओं ने पहले मां दुर्गा को सिंदूर अर्पित किया, इसके बाद एक दूसरे को सिंदूर लगाया गया। इस दौरान बड़ी संख्या में महिलाएं मौजूद रहीं।
22 जनवरी को भगवान श्री राम अपने मंदिर में चले जाएंगे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत ने सार्वजनिक मंच से शायद पहली बार लोगों से वोट किसी अच्छे व्यक्ति को देने की अपील की है। उन्होंने कहा कि वोट देते समय देश की एकात्मकता, अखंडता, अस्मिता और विकास के मुद्दे को जरूर ध्यान में रखें। वे मंगलवार को नागपुर में आयोजित विजयदशमी उत्सव पर उपस्थित स्वयंसेवकों के साथ साथ आम लोगों को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान मोहन भागवत ने राम मंदिर सहित कई विषयों पर खुलकर अपनी बातें रखी। मोहन भागवत ने कहा, हमारे संविधान की मूल प्रति के एक पृष्ठ पर जिनका चित्र अंकित है, ऐसे धर्म के मूर्तिमान प्रतीक श्री राम के बालक रूप का मंदिर अयोध्या जी में बन रहा है। आने वाली 22 जनवरी को मंदिर के गर्भगृह में श्री राम लला की प्राण प्रतिष्ठा होगी। देवघर सड़क हादसे में पांच लोगों की मौत। देवघर में हुए सड़क हादसे में एक ही परिवार के चार सहित कुल पांच लोगों की मौत हो गई है। हादसे की खबर मिलते ही देवरी प्रखंड के बांसडीह गांव में कोहराम मच गया। बांसडीह गांव सहित पूरे देवरी प्रखंड में दुर्गा पूजा विजयदशमी उत्सव मातम में बदल गया। मृतकों के परिवार भी सदमे में है। हादसे ने दो परिवार के इकलौते चिराग को हमेशा के लिए छीन लिया है। सभी शवों देवघर से पोस्टमार्टम कराकर स्वजनों को सौंप दिया गया। सोमवार लगभग चार बजे शाम दो बच्चे सहित चार लोगों का शव बांसडीह गांव लाया गया। मशाल जुलूस के साथ नम आंखों से दी गई मां दुर्गे को विदाई। पश्चिमी सिंहभूम में मंगलवार देर रात तक मां दुर्गा की प्रतिमा का विसर्जन होता रहा। इस दौरान जय दुर्गे के जयकारे की चारों ओर गूंज रही। सैकड़ों जलते मशाल लिए शहर के प्रतिष्ठित आदि दुर्गा माता पूजा समिति पुरानी बस्ती की प्रतिमा को कंधे पर लेकर लोग सड़कों पर दौड़ पड़े। आदि माता की प्रतिमा को कंधे पर लेकर लोग मुख्य चौक तक पहुंचे। बता दें, सन अठारह के गदर के बाद से यह सिलसिला चल रहा है। अरवा चावल फूलों की बारिश भक्तों के बीच से हो रही थी। हर कोई कंधे पर प्रतिमा को ले जाने के नज़ारे को करीब से देखना और छूना चाह रहा था। विजयदशमी पर पीएम मोदी ने देशवासियों को दिलाया संकल्प। विजयदशमी के मौके पर पीएम नरेंद्र मोदी ने दिल्ली के रामलीला मैदान में रावण दहन किया। विजयदशमी की बधाई देते हुए पीएम नरेंद्र मोदी ने देशवासियों से कई संकल्प लेने की अपील की। पीएम मोदी ने पानी बचाने, मेड इन इंडिया को बढ़ावा देने, प्राकृतिक कृषि को बढ़ावा देने, श्री अन्न का प्रयोग अपने दैनिक जीवन में करने और योग को अपने दैनिक जीवन में व्यक्तिगत लाभ के लिए अपनाने, गरीबों के उत्थान के लिए सामूहिक प्रयास करने समेत कई अपील की है। पीएम ने कहा है कि भारत के भाग्य का उदय होने जा रहा है। ऐसे समय में भारत को सतर्क रहना ज़्यादा जरूरी है।
नक्सली साजिश नाकाम, दो आईईडी बरामद। सुरक्षा बलों ने नक्सलियों की बड़ी साजिश को नाकाम कर दिया है। मंगलवार को सुरक्षा बलों ने टोंटो थाना क्षेत्र के रेसडा कोच्चा और प्रधान घाट के आसपास जंगली पहाड़ी क्षेत्र से दो आईईडी बरामद किया है। बता दें, दोनों आईईडी सुरक्षा बलों को टारगेट करने के उद्देश्य से नक्सलियों द्वारा पूर्व में लगाए गए थे। दोनों आईईडी सुरक्षा दृष्टिकोण से उसी स्थान पर डिफ्यूज किया गया। बता दें, प्रतिबंधित भाकपा माओवादी नक्सली संगठन के शीर्ष नेता मिश्री बेसरा, अनमोल मच्छू चमन कांडे, अजय महतो, सागेन अंगरिया आश्विन अपने दस्ता सदस्यों के साथ कोल्हान क्षेत्र में सक्रिय है। इसे लेकर 10 अक्टूबर से एक संयुक्त अभियान गोइलकेरा थाना क्षेत्र के कुटिया में भी चलाया जा रहा है। ग्रामीणों ने माइंस कार्यालय पर हमला कर कई वाहनों को किया क्षतिग्रस्त। पलामू के हुसैनाबाद थाना क्षेत्र के दमदमी गांव सोहिया पहाड़ स्थित शुभ लाभ इंटरप्राइजेज में बीती रात ग्रामीणों ने हमला कर दिया। इस दौरान माइंस कार्यालय परिसर में खड़े हाईवा, कार, पोकलेन, जेसीबी का शीशा फोड़ दिया। वहां मौजूद शुभ लाभ के कर्मियों के साथ मारपीट भी की। वहीं शुभ लाभ इंटरप्राइजेज के कर्मी की सूचना पर हुसैनाबाद थाना के कमगारपुर पिकेट पुलिस स्थल पर पहुंची और घटना की छानबीन में जुट गई। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार डोमना बांध के ग्रामीण युवक के साथ किसी ने मारपीट की थी, उसी को लेकर ग्रामीणों ने माइंस कार्यालय पर हमला किया। घर बैठे कंज्यूमर कोर्ट में करें शिकायत। हर रोज़ हम अपने इस्तेमाल के लिए कई चीज़ें लेते हैं, लेकिन अगर बाज़ार से अपने कोई चीज़ इसमें किसी तरह की गड़बड़ी है तो आप इसके लिए घर बैठे संबंधित दुकान और कंपनी की शिकायत कर सकते हैं। बता दें, बाज़ार से जो सामान आप खरीदते हैं और उसमें किसी तरह की गड़बड़ी होती है तो इसके विरुद्ध आप घर बैठे संबंधित दुकानदार और कंपनी पर शिकायत दर्ज करा सकते हैं। केंद्र और राज्य सरकार ने उपभोक्ता के लिए ऐसा प्रावधान कर रखा है जिसमें धोखाधड़ी के शिकार लोगों को अपनी गुहार लगाने का पूरा अधिकार है। इसके लिए उपभोक्ता न्यायालय में आप ऑनलाइन घर बैठे शिकायत दर्ज करा सकते हैं। घर बैठे आप नमक से लेकर जहाज़ खरीद तक में गड़बड़ी की ऑनलाइन शिकायत करने के लिए आपको सिर्फ सीपी ग्राम ऐप में जाकर कॉलम को भरना है। कॉलम भरने के बाद आपको शपथ पत्र लगाना होगा कि जो आप शिकायत कर रहे हैं वह सही है। ऑनलाइन आप मोबाइल या डेस्कटॉप के जरिए सबमिट कर सकते हैं। Ranchi में रैश ड्राइविंग, महिला को दूर तक घसीटा। राजधानी के मोराबादी मैदान से अपने घर लौट रही एक महिला को एक कार सवार ने पहले तो ठोकर मारी और फिर भागने के चक्कर में महिला को दूर तक घसीट दिया।
इस हादसे में बुजुर्ग महिला बुरी तरह से जख्मी हुई है। पुलिस ने स्थानीय लोगों की मदद से महिला को इलाज के लिए रिम्स भेजा है। वहीं दूसरी तरफ हादसे के बाद स्थानीय लोगों ने कार चला रहे युवक की जमकर पिटाई कर डाली। पुलिस ने युवक को भीड़ के चंगुल से छुड़ाकर थाने भेजवा कर उसकी जान बचाई। मिली जानकारी के अनुसार मोराबादी के ही सरीनटाड़ की रहने वाली सड़सठ वर्षीय महिला शकुंतला देवी मोराबादी मैदान से अपने घर लौट रही थी। इसी बीच एक कार के चालक ने महिला को टक्कर मार दी। शादी से इनकार करने पर युवती ने की बॉयफ्रेंड की हत्या। Jharkhand के पलामू जिले में 20 वर्षीय एक युवती ने शादी से इनकार करने पर कुल्हाड़ी से काटकर अपने बॉयफ्रेंड की कथित तौर पर हत्या कर दी है। पुलिस ने सोमवार को यह जानकारी दी। पुलिस ने बताया है कि घटना पलामू जिले के पाटन पुलिस थाना क्षेत्र के कोल्हुआ गांव के नज़दीक हुई है। अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी सुरजीत कुमार ने बताया है कि महिला की पहचान अंजलि कुमार के तौर पर की गई और उसे सोमवार को गिरफ्तार कर लिया गया। उन्होंने बताया कि युवती की खून से सनी सलवार कमीज और वारदात में इस्तेमाल की गई कुल्हाड़ी भी बरामद कर ली गई है। धन्यवाद।